हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Disha Prajapati, आप सबका स्वागत करती हूं मेरे यूट्यूब चैनल पर। आपने जैसे आगे क्लिप देख लिए तो आप समझ गए हैं कि आज हम आपके साथ कौन सा केस केस शेयर करने वाले हैं, जहां पर उनके बहुत सारे दांतों का बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हो गया है और हमने पेशेंट को फुल माउथ Bridge या कैप देने वाले हैं जिस तरह से उनका ज़रूरत है उस हिसाब से। क्योंकि यहाँ पे पेशेंट को सारे ही ट्रीटमेंट ऑप्शन देने के बाद उन्होंने जो ट्रीटमेंट ऑप्शन चूज़ किया है उस हिसाब से हम ट्रीटमेंट प्लान कर रहे हैं। उनके जो भी रिमेनिंग टूथ है वो सारे ही दांतों को हमने root canal treatment कर दिया है और उसके बाद हम कैप का मेजरमेंट कर रहे हैं। उनके आगे के दो दांत ऐसे हैं जिसका बिल्कुल भी सपोर्ट हमें नहीं मिल रहा था, तो वो दो दांतों में हम पोस्ट करने वाले हैं, उसका भी क्लिप मैं आगे आपको दिखाने वाली हूँ। अभी के लिए हम दांतों की कटिंग कर रहे हैं root canal treatment होने के बाद। अब आप देख सकते हैं कि उनका आगे का जो एक दांत है जहाँ पे हमने टेम्पररी फिलिंग की है, यहीं पे हम उनको पोस्ट देने वाले हैं। पोस्ट एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो आधे रूट तक एक्सटेंड किया जाता है, जिसकी वजह से आपका दांत का स्ट्रक्चर अगर कम है तभी भी उस पर कैप अच्छे से टिक जाता है लंबे समय तक। तो आप देख रहे हैं कि हम दांत का जो root canal treatment किया था उसका ही जो मटेरियल होता है फिल किया हुआ, उसी को वहाँ से थोड़ा बहुत हटा देते हैं और इम्प्रेशन कर देते हैं और वो इम्प्रेशन लैब में जाता है। अगर हम मेटल पोस्ट बनाने वाले हैं तो, अगर फाइबर पोस्ट है तो उसे क्लिनिक पे ही किया जा सकता है बिल्डअप। अभी आप देख सकते हैं कि ये कुछ इस तरह से जो बन के आया है यही पोस्ट का स्ट्रक्चर होता है। जो उनका दांत का स्ट्रक्चर जहाँ पे कम था वहाँ पे क्राउन के पोर्शन में और जो उनका रूट के पोर्शन में हमने स्पेस किया था वहाँ पे इसे पोस्ट एंड कोर भी कहा जाता है। उसी तरह से उनका एक साइड का और दांत है उसको भी हमने almost half of the root तक प्रिपेयर किया था और इस तरह से ये पोस्ट बन के आए हैं। अब हम पहले पेशेंट के टीथ में इसे रख के चेक करेंगे कि सारे फिटिंग्स और जो भी हमने मेजरमेंट दिया था उसी हिसाब से पोस्ट बन के आए हैं या नहीं। वो करने के बाद जिस तरह से कैप बिठाया जाता है दांतों पे, उसी तरह से इस पोस्ट को भी दांतों पर फिक्स किया जाता है। सो, जैसे ही हमने ट्रायल कर लिया, उनके दांतों पे फिक्स कर दिया, तो उसके बाद वो कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। एक बार पोस्ट फिट करने के बाद हमने पेशेंट के दांतों की सारे ही फिनिशिंग कर दी है, फिनिशिंग कटिंग किया है जहाँ पे भी ज़रूरत था वहाँ पे, और उसके बाद हमने उनका फाइनल इम्प्रेशन लिया है। फाइनल इम्प्रेशन लैब में जाने के बाद पेशेंट क्योंकि सिरामिक कैप करने वाले थे तो एक कोपिंग ट्रायल बन के आया है जो यहाँ पे आपको वीडियो में दिख रहा है। मेटल का स्ट्रक्चर रहता है जो सिरामिक के अंदर बनाया जाता है। ये हम इसलिए मंगाते हैं कि पेशेंट को भी आइडिया आ जाता है कि उनका दांत किस तरह से आने वाले हैं और हमें भी जो टेक्निकल पॉइंट्स कंसिडर करने होते हैं वो हम यहाँ पे कुछ भी एडजस्टमेंट होता है तो वो कर सकते हैं। जब हमें ज़्यादा कैप देने होते हैं तो ये स्टेप हम कभी भी मिस नहीं करते हैं, ताकि पेशेंट को भी थोड़ा सा आइडिया आता है और उनका कंफर्ट लेवल कैसा है वो भी हमें पता चल जाता है। सारे ही कैप के फिटिंग्स कैसे हैं, उनका जो गम्स तक का फिटिंग है वो प्रॉपर है कि नहीं, ये सब चीज़ें देखी जाती है।
सो, जैसा पेशेंट के मुंह में बंद होता है उस तरह से उसका ऑक्लूजन बनाया जाता है। सो, अब हम मैं दिखाऊंगी आपको कि ये किस तरह से सेट किया जाता है।
सो, जैसा उनका अभी आप देख रहे हैं कि फाइनल पूरा प्रिपेयर होके आ गया है Bridge, एक थोड़ा लॉन्ग Bridge है और एक हमने चार यूनिट का कैप्स दिए हैं क्योंकि चारों के चारों दांत है वहाँ पे, सो उसे हम कैप कहेंगे और बाकी का जो भी है वो लॉन्ग Bridge है उनका। सो, अब हम इसे पेशेंट के मुंह में रख के पहले ट्रायल करेंगे कि वो किस तरह से उनकी फिटिंग्स है, उनको पसंद आता है कि नहीं। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हम जो चार कैप है उनके कंटिन्यू वो पहले रखेंगे और जो उनका पोस्ट वाले दो दांत हैं वहाँ के सपोर्ट और उनके दो नेचुरल टीथ और एक साइड पे दो मोलर्स का सपोर्ट लेके जो लॉन्ग Bridge बनाया है उसे भी रख के हम सारे ही मार्जिन्स अंदर के साइड से बाहर के साइड से उनका हाइट वगैरह सब चेक करेंगे और अच्छे से हमें सेटिस्फेक्शन होने के बाद ही हम ये कैप पेशेंट को बिठाते हैं। वो भी पेशेंट का कंसर्न लेने के बाद कि उनको भी ये कैप उतना ही पसंद आया है कि नहीं जितना हमें पसंद आया है। यहाँ पे आप ऑक्लूजन का ज़्यादा चिंता ना करें क्योंकि वो हमने नीचे के दांत ऑलरेडी बनाने हैं पेशेंट के, उसी हिसाब से बनाया हुआ है। एक बार सारे ही कैप बैठा देने के बाद उनका फाइनल लुक आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरह से आया है।
अंकल, आपका काम कंप्लीट हो गया है, अभी कैसा लग रहा है आपको?
अच्छा लग रहा है।
दांत ठीक है, आपने जैसा सोचा था वैसा आया है?
<laughs>
ओके, फाइन फाइन।
सो ये था उनका सारा ही ट्रीटमेंट प्लान, पेशेंट के हिसाब से किया था। आपको ये ट्रीटमेंट कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.
आपके कमेंट्स, आपके लाइक्स और आपका सब्सक्रिप्शन बहुत मायने रखता है और ऐसे ही वीडियोस बनाने के लिए हमें एनकरेज करता है। सो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहेगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नीचे दिए गए BELL icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सारी वीडियो के notifications आपको मिलते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till that keep smiling, bye bye.